20 जून के शब्द में आपका स्वागत है। परमात्मा कहते हैं कि गीता का पाठ पढ़ने और पढ़ाने वाले नष्ट मोह स्मृति स्वरूप भवा। अठारहवें अध्याय, जो लास्ट अध्याय, लास्ट चैप्टर है भगवद गीता का, उसमें लिखा है कि अगर तुम्हें मेरी शरण में आना है, अगर तुम्हें मुझे याद करना है या मेरे साथ योग लगाने की तुम्हारी अगर इच्छा भी है या तुम मुझसे जुड़ना चाहते हो, तो तुम्हें नष्ट मोह स्मृति स्वरूप होना पड़ेगा। तो नष्ट मोह का मतलब ये नहीं कि सिर्फ साथी संबंधियों से मोह टूटे, हमारे अपने स्वयं के शरीर से भी हमारा मोह ना हो इतना, जो कि हमने कल के वरदान में सुना जब कोई व्याधि आती है तो। तो गीता ज्ञान का पहला पाठ है अशरीरी आत्मा बनो, फर्स्ट पार्ट, कि अपने आप को आत्मा समझो, अशरीर समझो, विदेही समझो, शरीर से अलग समझो, कुछ समय के लिए आए हैं यहाँ पर ये समझो, ट्रस्टी हैं कुछ समय के लिए आए हैं समझो, नाटक में आए हैं कुछ समय के लिए, मेरा कुछ भी नहीं है, तो जाके अशरीरी फील होगा। और अंतिम पाठ है, अठारह अध्याय है, नष्ट मोह स्मृति स्वरूप बनो, कि चीज़ों से, वस्तुओं से, अपने शरीर से, साथी संबंधियों से नष्ट मोह, मतलब कि नष्ट मोह का मतलब ये नहीं होता है कि आप उनसे प्यार से बातें ना करें या आप उनको आप धिक्कारें या ठुकराएं उनको, नहीं, ये बात नहीं होती नष्ट मोह। नष्ट मोह मतलब कि आप ये सब कुछ करते हुए, प्यार से बातें करते हुए, अपने जो भी हैं रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ निभाते हुए, आप उनसे कुछ एक्सपेक्टेशंस ना रखें कि वो आपके लिए कुछ करें, या आपको प्यार से बात करें, या रिटर्न में आपको रिस्पेक्ट दें, या रिटर्न में आपको खुश रखें, या रिटर्न में आपको सोचें, आपके बारे में सोचें। इसको कहते हैं नष्ट मोह स्मृति स्वरूप बनो। ये तब होता है जब आप परमात्मा से संपूर्ण प्यार करते हो और इस कलयुगी गंदी चीची दुनिया से इतना प्यार नहीं करते हो। पहला पाठ है विधि और अंतिम पाठ है विधि से सिद्धि। पहला पाठ है विधि, अशरीरी आत्मा समझो अपने आप को। अशरीर तब समझ पाएंगे जब हम दुनियावी भौतिक चीज़ों के बारे में नहीं सोचेंगे, तो हमें फाइव एलिमेंट्स की बातें जब नहीं याद आएंगी तो हम अशरीरी हल्के होते जाएंगे। और अंतिम पाठ है विधि से सिद्धि। अशरीरी भव की आपने एक्सपीरियंस करा, आपने अपने आप को शरीरधारी नहीं समझा, because शरीरधारी समझने से फिर नाते, फिर सारे संबंध, फिर मैं पिता हूँ, माता हूँ, भाई हूँ, बहन हूँ, बहू हूँ, ये सब कुछ याद आना शुरू होता है। और शरीर देखते हो तो फिर लड़का, लड़का से समझते हो, फिर बेटा, बेटा से समझते हो, या तो फिर हाँ, आप किसी को समझते हो अपने आप को, या बेटा हूँ, या तो फिर आप समझते हो मैं हस्बैंड हूँ, या मैं घर का मालिक हूँ, या मैं लड़का हूँ या लड़की हूँ, जो भी आप समझते हैं। तो वो सारे फिर क्या देह के अभिमान आने शुरू होते हैं, आप अशरीर नहीं हो पाते हो। अगर ये देह के अभिमान आएंगे तो फिर ऑटोमेटिकली आप नष्ट मोह नहीं हो पाओगे, आपको चीज़ों से मोह हो जाएगा, अपने रंग रूप से मोह हो जाएगा, अपने शरीर से मोह हो जाएगा, शरीर की वस्तुओं से मोह हो जाएगा, शरीर की प्राप्तियों से मोह हो जाएगा कि मैंने इतना सब कुछ, इतनी मेहनत करी, इतना मैंने अपने जीवन काल में इतना बटोरा है, धन दौलत, बैंक बैलेंस, उससे मोह हो जाएगा। तो अगर शरीर ही नहीं समझते हैं तो फिर इन सारी चीज़ों से मोह हटता जाता है। तो हर समय पहले स्वयं ये पाठ पढ़ो कि औरों को, और फिर औरों को पढ़ाओ।
ऐसा श्रेष्ठ कर्म करके दिखाओ जो आपके श्रेष्ठ कर्मों को देख अनेक आत्माएँ श्रेष्ठ कर्म करके अपने भाग्य की रेखा श्रेष्ठ बना सकें। फिर से सुने, ऐसे श्रेष्ठ कर्म करके दिखाओ जो आपके श्रेष्ठ कर्म को देख अनेक आत्माएँ श्रेष्ठ कर्म करके अपने भाग्य की रेखा श्रेष्ठ बना सकें। हम इतनी अपने भाग्य की रेखा श्रेष्ठ बनाए, इतनी सेवा करें, अपने आप को इतना परिवर्तन करें कि और भी हमें देख करके अपने आप को परिवर्तन करने की उनके अंदर इच्छा जागृत हो। omshanti.